साथियों, आज भारत के बैंकों की ताकत इतनी बढ़ चुकी हैं कि वो देश की एकोनोमी को नई उर्जा देने में, एक बड़ा पुष्ट देने में, भारत को आत्मन निर्फर बनाने में, बहुत बड़ी भूमी का निभा सकते हैं। मैं इस फेज को भारत के बैंकिंग सेक्टर का एक बड़ा माइल्स्टोन मानता हूँ। लेकिन आपने देखा होगा, माइल्स्टोन एक तरह से हमारी आगे की यात्रा का सुचक भी होता है। मैं इस फेज को भारत के बैंकों के एक नए स्टार्टिंग पॉइंट के रुप में भी देख रहा हूँ। आपके लिए ये देश में वेल्स्ट क्रियेटर्स और जॉब क्रियेटर्स को सपोर्ट करने का समय है। जो अभी आर्बियाए गवर्णर ने जॉब क्रियेशन की चर्चा चाहिए। मैं समझता हूँ यह समय है। अज समय की मांग है कि अब भारत के बैंक अपनी बैलेंस इट के साथ साथ देश की बैलेंस इट को बढ़ाने के लिए भी प्रो एक्टिव होकर काम करें। कि कस्टमर आपके पास आपकी ब्रांच में आए यह इंतजार मत कीजिए। कि आपके कस्टमर की कंपनी की में समस की जरूरतों को एनलाइज करके उनके पास जाना होगा। उनके लिए कस्टमाइज सॉलूशन देने होंगे। जैसे मैं उधान देता हूं। कि उत्तरप्देश के मुंदेल खंड इलाके में और तमिल नाडु में है। कि दो डिफेंस कोरिडोर बने हैं। कि अब सरकार तेजी से वहां काम कर लिए। क्या उस कोरिडोर के आसपात जुड़ी हुई जितनी बैंक ब्रांचीज है। क्या कभी उनको आपने बुलाया उनसे मिटिंग की। कि दो डिफेंस कोरिडोर बन रहा है मतब एक पुरा डिफेंस का नया सेक्टर यहां रहा है। बैंक प्रोएक्टिवली क्या कर सकती है। डिफेंस कोरिडोर आने से यही चीज़ आने की संभावना है। कौन-कौन कैप्टन्स हैं जो इसमें आएंगे। कौन छोटे-छोटे-छोटे चेन होंगे, MSABS होंगे, जो इसकी सपोर्ट सिस्टिम में आएंगे। इसके लिए हमारा बैंक का अप्रोच क्या होगा। हमारी अलग-अलग बैंकों की बीच में कॉम्पूटिशन कैसे होगी। भारत सरकार ने जिस डिफेंस कोरिडोर की कलपना की है उसको धरती पर उतारने में बिलम नहीं लगेगा। लेकिन ठीक है भाई, सरकार ने डिफेंस कोरिडोर बनाया है लेकिन बहरा तो उसी पर ध्यान है। क्यों 20 साल से हमारे एक वेल सेटल क्लाइन्ट है चल रही है गाड़ी बैंक भी चल रही है उसका भी चल रही है। हो गया। तो इससे होने वाला नहीं है।